आजाद हिंदुस्तान लाइव सच के सार पूछ कर आवास बुलंद की गई डॉक्टर हीरालाल अलावा ने विधानसभा में प्रश्ट पूछा कि क्या नगरी विकास और आवास मंत्री महोदै ये बतानी की करपा करेंगे कि क्या नगरपले का मनावर के स्वामत्विक की वार क्रमांग पांच की भूमी वर्ष 1967 और 68 को 30 वर्ष की लीज पर निजी उप्योग हेतु दी गई जिसके अवधी वर्ष 1996 और सिंथियानवे में समाप्त हो गई यदि हाँ तो नविनी करण नहीं होने के बाद भी उक्त भूमी खाली नहीं कराय जाने का क्या कारण है ततसंबंदी ब्योरा दे किये जाने के उपरांद नगरपाली का परिशत मनावर के विक्रे करने वालों के विरद कोई कारिवाई क्यों नहीं की अध्वा क्या कारिवाई की गई विधी सम्मत कारण बताए साथ ही ये भी बताए कि नगरपाली का परिशद मनावर के विशे सम्मेलन दिनांग 28-7-2020 को प्रस्ताव करमांग 149 अनुसार लीज समापती वाली नगरपाली का परिशद मनावर को संपर्थी को अतिक्रमन मुक्त करने के समंद में बहुमत से प्रस्ताव पारित होने के उपरांध भी नगरपाली का परिशद मनावर द्वारा कोई करिवाई नहीं किये जाने का क्या कारण है इस पर नगरी विकास और आवास मंत्री श्री भुबन सिंग ने जवाब देते वे कहा कि जीहां लीज अवधी समापतोने के परश्चात तत समय निकाय परिशद द्वारा उक्त भुमी को खाली कराने की कारिवाई नहीं की गई साथ ही लीज ग्रहिता धारकों के द्वारा बिकरी रजिस्ट्री और पारिवारिक वंश परंपरा के आधार पर लीज भुमी का बटवारा किये जाने के कारण तत समय निकाय द्वारा उक्त भुमी का नामांतरन किया गया है तीसरे प्रश्ण का जवाब देते हुए राजस्व मंतरी ने कहा कि लीज पर आवंटित भुमी को लीज ग्रहिताओं लीज धारकों द्वारा विक्रे किये जाने के सम्बंद में निकाय द्वारा वर्ष 2020 तक सम्बंदितों के विरुत कोई कारिवाई नहीं की गई अपितू परिशत प्रस्ताव क्रमांग 149 दिनांग 28 जुलाई 2020 में लिये गए निर्णे अनुसार सम्बंदित वेक्तियों को सूचना पत्र जारी किये गए कारिभाई प्रचलित है, साथी बताया कि परिशद प्रस्ताव क्रमांग 144 दिनांग 28 जुलाई 2020 द्वारा संपूर्ण भूमी भवन का सर्वे करवाया गया और पाया गया कि उक्त 37 प्लोट पर कुल 106 धारक काबिसे, 106 धारकों में से 96 धारकों को भूमी रिक्त करने हितु एक महा का सूचना पत्र दिया गया साथी 10 प्लोट जिन पर कोई धखलदार नहीं था, उनका निकाय द्वारा पंचनामा बना कर भूखंट आधिपत्य में ले लिया गया मनावर से ओशिक पंडित की रिपूर्ट